तो देखिए अट्टे पे बना रहे हैं और कितनी आसानी के साथ इस पर जो है अट्टे पर फ्रेमिंग बन जाती है इसके लिए पहले सीधा जो है बड़ी अली सर्या इसमें टाले वह से हिच लो जो देखिए इसमें हैंडी लगाव पकड़ के हिचने के लिए इसके बाद इसमें क्या है कि उचाए वाली सर्या बाहर रहेगी और जो चोड़ाए वाली सर्या है वह पत्ती अंदर रहती है और वही सारुप फ्रेमिंग कर रहा है अपना सारुप भाई फ्रम बन रहा है इस तरीके से फ्रेम जोड़ते हैं आए अगा है अगर्व फ्रेम कि साइज यहां पर लिखी हुई है इस इस साइज से बनाते हैं कि अज़ा ना बनाई ली प्रेम बना मात हो ना धूरी हो जिए तो का करा जिए इस ब्सक्राइब कि अज़ा है कि अज़ा है कि अज़ा है यहां पर आ रहा है 32 और इस तरह भी 32 और देखिए यह फिर्यम जो है एकदम सीधा आए फिर्यम हमारा अगरा लेखिए और अगर यहां पर उसके गोल जाएगा और यह वाली पटि हमारी और्डर राउंड हो जाएगी जैए यह बाहर लगाने से देखिए उमारा फिर्यम देखिए तो आएए जो है पांच शरिय लग रही है तो पहले एक शर्या जो है सेंटर में लगा लेते हैं अधर भी सेंटर लगा लेते हैं कि यहां पर होल्डर सही है नहीं कि राड निकल निकल का जा रहा है कि जा रहा है कि जा रहा है कि अधिक पूंच का गेप है इस तरीके से दिखिया हमारी ग्रिल यह थोटी साइज की ग्रिल है अबर यह वड़ी साइज की गिर्व लेंदी इन्हीं इसमें नौ सर्या होती है यह दो टीन चार पांच और छह सर्या होती वह भी खाना डिवाइट करके जोकी यह इसकी हाइड कम है इसके लिए इसमें च्छे लगा रहे हैं है अगर उसके नाप की और और गिरिल नहीं तो उसको उसको रखके फिर इस तरह से जोड़ेंगे लेकिन आप बाहर-बाहर की आप जरूर देखते रहे हैं जैसे कि एक साइची गई गिरिल है तो उपर रखे आमने सामने गिरिल रखे मार सकते हो लेकिन आप जरूर देखते रहें कभी-कभी ऐसा होता है पत्ती फूल जाती है या अंदर दब जाती है तो देखे बड़ी है इसमें तीन सर्या लगी हुई है यह गिली बड़ी है तो इसमें तीन सर्या लगी हुई है सारुक तो नहीं है सारुक अभी कहीं आया है और इस यह भी गिरिल जो है बड़ी है इसमें भी तीन सर्या लगी तो दवा लेने गया है इसमें बड़े साइस की है यह बड़े साइस की गिरिले तो इसमें नों सर्या लगी हुई है जिए सक्षो करें गिरिले साइस का बड़े सबदार कुड़े लगी है यह जब है